Hey guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज है 14 जून। A very good morning to all of you. Himachal की सभी न्यूज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। ये सीरीज मैं आप लोगों के लिए हर रोज सुबह लेकर आती हूँ ताकि आप सभी न्यूज एक साथ देख पाएं और अपडेटेड रह पाएं। तो अगर आप इस सीरीज को हर रोज देखना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। हिमाचल प्रदेश के कोविड के प्रतिबंधों में ढील के बाद पर्यटक शिमला की तरफ दौड़ पड़े हैं। परवाणु में भी भारी यातायात दिखाई दिया। तो हिमाचल प्रदेश ने शुक्रवार को नए दिशा निर्देश जारी किए जिसमें कई और ढील के साथ कोरोना कर्फ्यू का विस्तार किया गया। धारा 144 को हटा लिया गया और राज्य में प्रवेश के लिए अब आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट की जरूरत भी नहीं है, जिसके बाद पर्यटकों ने हिमाचल प्रदेश में आना शुरू कर दिया है। कुल्लू में दो किलो नौ सौ अट्ठावन ग्राम चरस सहित चार गिरफ्तार हुए। कार सवार हरियाणा के तीन युवक को भी दबोचा गया। करनी सेना उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष शेखर चौहान की गिरफ्तारी का हिमालय में विरोध, गाजियाबाद जाएंगे सदस्य। धार्मिक नगरों के व्यापारियों को नहीं मिला बाजार खुलने का लाभ, मंदिर खोले सरकार। तो जितने भी धार्मिक नगर के व्यापारियों हैं उनका सरकार से कहना है कि मंदिरों को खोला जाए क्योंकि धार्मिक बाजारों को तभी लाभ मिल पाएगा जब मंदिर खुलेंगे और अभी तक हिमाचल प्रदेश में मंदिर के कपाट नहीं खुले गए हैं। सेंट गोबेन की तीन से पांच वर्षों में हाउसिंग सॉल्यूशन बिज से एक हजार करोड़ रुपए तक की आय की उम्मीद है। सेंट गोबेन इंडिया की भारत के प्रमुख राज्यों तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, राजस्थान, केरल और हिमाचल प्रदेश में बीस से अधिक कारखाने हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कश्यप ने कहा कि 15 से 17 जून तक सेवा ही संगठन के तहत किए गए कार्यों की समीक्षा शिमला में की जाएगी। इसके साथ आगामी योजना को लेकर विस्तृत चर्चा करेंगे। 15 जून को शिमला में होने वाली बैठक में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, केंद्रीय वित्त मंत्री अनुराग ठाकुर, पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सौदान सिंह, प्रदेश प्रभारी अविनाश राय खन्ना और सह प्रभारी संजय टंडन उपस्थित होंगे। एक जारी बयान में कहा गया है कि 16 जून को पहली बैठक सुबह 9 बजे और दूसरी बैठक शाम 4 बजे होगी। इसके बाद 7 बजे भाजपा के सभी प्रकोष्ठों से प्रदेश संयोजकों के साथ बैठक होगी। 17 जून को पहली बैठक सुबह होगी। डील के बाद हिमाचल में बढ़ सकता है कोरोना के मामले, स्वास्थ्य विभाग ने अलर्ट जारी किया है। तो हिमाचल प्रदेश के मंत्रिमंडल की बैठक में दी गई ढील के बाद अब स्वास्थ्य विभाग और अलर्ट हो गया है और विभाग का तर्क है कि इतनी छूट से एक बार फिर संक्रमण बढ़ सकता है, मामलों में उछाल आ सकता है। हिमाचल प्रदेश में करीब 34 दिन बाद आज से शुरू होगी बस सेवा। कोरोना कर्फ्यू अनलॉक के तहत प्रदेश सरकार द्वारा स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी एसओपी के तहत राज्य के भीतर लगभग 34 दिन बाद बस सेवा शुरू करने का निर्णय लिया गया है। इसके तहत सोमवार से शुरू होने वाली बस सेवा को लेकर एचआरटीसी द्वारा तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं।
शिमला में 14 से शुरू होगा वैक्सीनेशन, स्लॉट बुकिंग में समस्याओं से युवा मायूस। वैक्सीनेशन की कमी और अन्य व्यवस्थागत कमियों के चलते मई में ही हिमाचल प्रदेश की राजधानी में टीकाकरण अभियान ठप हो गया था। इसे फिर से शुरू किया जा रहा है, लेकिन शुरू में ही युवा फिर व्यवस्थाओं से जूझने पर मजबूर हैं। राहत की खबर यह है कि हिमाचल प्रदेश में अट्ठानवे फीसदी सैंपल में नहीं मिला कोरोना वायरस। हिमाचल प्रदेश में शनिवार को बीस हजार छह सौ उनतालीस सैंपल की जांच हुई, जिसमें से अठानवे पॉइंट इक्कीस फीसदी में कोरोना वायरस नहीं पाया गया। कोरोना के केवल 370 नए पॉजिटिव केस आए, जबकि 17 की मौत हुई। प्रदेश में कोरोना को मात देकर 830 लोग स्वस्थ हुए, रिकवरी रेट पिचानवे पॉइंट छप्पन हो गया है। हिमाचल प्रदेश में मानसून की मानसून की दस्तक, तेरह साल का रिकॉर्ड टूटा। तेरह साल बाद इतनी जल्दी हिमाचल प्रदेश में मानसून मानसून की दस्तक देखने को मिलेगी। कोविड की नेगेटिव रिपोर्ट लेकर आने की अनिवार्यता खत्म होने से ही एक दिन पहले से ही रविवार को हजारों सैलानियों ने हिमाचल का रुख किया। वीकेंड पर सोलन के चायल में 80, शिमला और डलहौजी में 30 फीसदी होटल पैक हो गए। मनाली में ऑक्यूपेंसी 10 फीसदी रहा, इससे होटल कारोबारियों के चेहरे खिल गए। मनाली में सोमवार को ढाई हजार होटलों में से 50 फीसदी होटल खुलने का अनुमान था, लेकिन रोहतांग दर्रा पर्यटकों के बहाल होने के कारण 500 होटल रविवार को ही खुल गए। हिमाचल में सरकारी और निजी करीब बीस हजार होटल हैं, इनमें से चार पंजीकृत, छह हजार गैर पंजीकृत और दस हजार home stay and bread and breakfast इकाइयां हैं। हिमाचल में आज पच्चीस हजार नौ सौ इक्यावन को लगेगा टीका, दो सौ छियासठ केंद्र बनाए गए। हिमाचल पहुंचे वैक्सीन की सभी खुराकें 21 जून से पहले 18 से 44 वर्ष के आयु वर्ग के लोगों को लगाई जानी है। टीकाकरण स्तर 14, 15, 16, 17 और 18 जून को होगा। हिमाचल में सात एच ए एस बनेंगे आई ए एस अफसर, फिर होंगे उपायुक्तों के तबादले। सात कोरोना संक्रमितों की मौत, प्रदेश में 206 नए मामले। कांगड़ा में पांच कोरोना संक्रमितों की मौत हुई। हमीरपुर में हमीरपुर में मुंड खर गांव के 42 वर्षीय व्यक्ति ने कोरोना से दम तोड़ा और सुंदरनगर की उनहत्तर वर्षीय बुजुर्ग का नैरचौक मेडिकल कॉलेज में निधन। प्रदेश में अब 4777 एक्टिव केस रह गए हैं। हिमाचल प्रदेश में सोमवार से भले ही सार्वजनिक परिवहन सेवा शुरू हो गई, लेकिन दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों के लिए पोर्टल पर पंजीकरण करवाने की शर्त जारी है। तो अगर आप भी हिमाचल प्रदेश आ रही हैं, उसके लिए आपको ई पास बनवाना जरूरी है। हालांकि आरटीपीसीआर की रिपोर्ट की जरूरत नहीं है, लेकिन ई पास आपको लेकर आना है। बस और होटल दोनों ही शुरू हो गए हैं। तो ये थी दोस्तों हिमाचल के बारे में कुछ न्यूज। तो इसी तरीके से हर रोज अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.